दोस्तों आज हम देखेंगे July 2014 में जो c language का पेपर हुआ था उसका पार्ट वन, उसका सॉल्यूशन देखेंगे और उसमें कुछ डेफिनेशन भी बताऊंगा मैं जो कि इंपॉर्टेंट होती हैं, जो हर बार ही पूछी जाती हैं। जैसे कि कोई शॉर्ट क्वेश्चन में कोई सा क्वेश्चन पूछा गया, जैसे कि ये 1.2 देखिए, इसका आंसर बताऊंगा, इसके साथ साथ उसकी डेफिनेशन बताऊंगा ऐसा क्यों हुआ, ठीक है। और कुछ ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो हर बार ही पूछे जाते हैं, तो उनका भी मैं बताऊंगा कि ये इंपॉर्टेंट है, इन्हें नोट डाउन कर लेना। तो वीडियो पूरा देखना, ध्यान से देखना and matching and fill in the blanks में आपको ट्रिक बताऊंगा कि आप कैसे उन्हें सोल्व कर सकते हैं ईजिली। और भी मैंने ट्रिक्स बताई हैं, अगर वो वीडियोस नहीं देखे तो यूट्यूब पर सर्च कीजिए O Level tricks by Akash Bhardwaj, then you can find my videos easily, ठीक है दोस्तों। तो लेट्स बिगिन। फर्स्ट जो हमारा क्वेश्चन बनता है, which of the following function declaration need not have a return statement in its body. तो दोस्तों इसका सिंपल सा आंसर होगा, वो होगा हमारा बी, वॉइड वी, ठीक है दोस्तों। तो इसका आंसर क्या है, बी। एंड 1.2 की तरफ चलते हैं। Identity the identify the correct sequence of steps to run a program, ठीक है। तो ये बोल रहा हूँ आइडेंटिफाई करो the correct sequence, correct sequence किसका, रन, जब हम प्रोग्राम को रन करते हैं उसका करेक्ट जो करेक्ट सीक्वेंस होता है वो कैसे रन होता है उसे आइडेंटिफाई करो। तो दोस्तों ये सिंपल है, इसका जो आंसर है वो है दोस्तों सी। क्योंकि सबसे पहले क्या होता है, हम कोड लिखते हैं, तो कोड किया, कोड लिखा, उसके बाद आता है कंपाइल, उसे हम कंपाइल करते हैं, फिर लिंक होता है, फिर लोड होता है एंड देन एग्जीक्यूट होता है। तो इसका आंसर होगा सी दोस्तों, ठीक है। 1.3 की तरफ चलते हैं। What will be the output of the following code segment. 1.3 का क्या होगा दोस्तों आंसर, बी, ठीक है। 1.3 का क्या होगा आंसर, बी, थर्ड प्रोग्रामिंग, ठीक है दोस्तों। एंड नेक्स्ट जो हमारा फोर वन पॉइंट फोर है, इसका है which of the following is an incorrect syntax. इसमें से इनकरेक्ट सिंटैक्स कौन सा है दोस्तों वो फाइंड करना है। तो पहला हम देख लेते हैं, पहला तो इनकरेक्ट है ही दोस्तों, सेकंड देख लेते हैं बी सही है, सी ये भी सही है, डी ये भी सही। तो मतलब कि इसका आंसर जो होगा वो होगा दोस्तों पहला वाला ए, 1.4 का ए हो गया दोस्तों। 1.5 की तरफ चलते हैं एंड देख लेते हैं आंसर उसका। For the following definition character A array hello world and int I assign किया and which of the following loop will print the output as hello world. तो इनमें से इन्होंने हमें क्वेश्चन के आंसर दिए हैं चार, जिसमें से हमें बताया कि इसमें से हमें बताओ कि कौन सा आंसर सही है। तो हम दोस्तों फिफ्थ का जो हमारा आंसर होगा वो होगा डी, क्योंकि यहाँ पर हमें चौथे वाले में मिल रहा है आई इक्वल टू जीरो, ठीक, ए को असाइन किया ए आई एन, फिर not equal to and null I plus plus, ठीक है, प्रिंट एफ ए आई। तो इसका आंसर सही है, करेक्ट है, वो होगा डी, ठीक है दोस्तों।
1.6 consider the statement given below. 1.6 का जो दोस्तों आंसर होगा वो होगा हमारा A, print percent D pointer P plus three, ठीक है, क्योंकि इसमें बोल रहा है ना consider the statement given below which print statement will print the value of fourth element of the array, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा 1.6 का ए। तो जब हम प्रोग्राम बनाओगे ना आप तब इसके आंसर आप इजीली लगा लोगे, क्योंकि अभी मैं तो ऐसे बता रहा हूँ आपको अपने बेस पर, जो कि बिल्कुल सही आंसर है, लेकिन जब आप प्रोग्राम बनाते हो ना तो आपको एक अच्छी प्रैक्टिस हो जाती है। तब ये क्वेश्चन छोटे मोटे आप ऐसे देखोगे ना तो आंख बंद करके इसके आंसर लगा दोगे, जैसे देखोगे अरे इसका आंसर तो ये होगा, ऐसे ही लगा दोगे। तो जैसे कि मैं देख रहा हूँ तो मैं तुरंत मुझे पता चला 1.7 का इसका दोस्तों बी होगा आंसर। चौबीस उनतालीस पैंतालीस, तो सिंपल ही है यार, सिंपल है, कितना सिंपल है यार इसमें तो यार हद हो गई। इतने सिंपल क्वेश्चन पूछे जाते हैं और आपको कंप्लीट करके आना है, कोई भी क्वेश्चन कभी नहीं छोड़ना, ठीक है। Which of the following is the correct way to define a two dimensional array. तो 1.8 का दोस्तों जो हमारा आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा डी, ठीक है। 1.9 की तरफ चल, देखो हमेशा दोस्तों ये याद रखना कि ज़्यादातर क्या होता है प्रोग्राम ही पूछे जाते हैं, तो प्रोग्राम पर अपना फोकस बनाए रखना। C language is very difficult, ठीक है, तो आप प्रोग्राम के ऊपर फोकस बनाए रखना, आप इजीली पास कर लेंगे C language. What will be the output of the following code segment it hello there is given as input. तो दोस्तों इसका जो आंसर होगा हमारा वो होगा दोस्तों बी, और जिसमें हम सिंपली हेलो प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। तो हेलो यहाँ पर ये बोल रहा था hello there is given as input, तो बी होगा हमारा इसका answer. And what will be the output of the following code segment, इसका आउटपुट क्या निकलेगा 1.10 का, इसका जो आंसर होगा दोस्तों वो होगा हमारा सी, 11 12 इसका आउटपुट निकलेगा, क्योंकि इंक्रीमेंट हो रहा है ना। टू की तरफ चलते हैं। A print statement can be use to display output on different lines, या दिस इज ट्रू। 2.2 की तरफ चलते हैं। Hash is use to insert comments in the program, that's false. The statement f open data dot T X T W plus will open a file named data dot T X T for both reading and writing. तो दोस्तों इसका आंसर होगा ट्रू। देखो हमें ट्रू फॉल्स क्या करना है दोस्तों, हमें ट्रू फॉल्स अपनी नॉलेज के बेस पर इसके आंसर देने होते हैं, क्योंकि अगर मैं जितनी हमने पढ़ाई की है उसी के बेस पर इसके आंसर मिल जाते हैं हमें। जैसे कि हमने स्ट्रक्चर की अगर डेफिनेशन पढ़ी होती तो यहाँ पर पूछा स्ट्रक्चर कैन हैव वेट फील्ड, तो इसका जो हम आंसर होता है तो ईजिली दे सकते थे। अगर हमने स्ट्रक्चर की डेफिनेशन पढ़ी होती तो हाँ ये दिस इज ट्रू, तो ऐसे आंसर देने हैं, क्योंकि ट्रू फॉल्स में कोई हमारी ट्रिक काम नहीं करती, कुछ नहीं काम करता, सिर्फ हमारी नॉलेज वर्क करती है, ठीक है। तो ये याद रखना। 2.5 की तरफ चलते हैं। If no storage class is mentioned for a variable defined in a function then it is by default auto. इसका आंसर ट्रू होगा। 2.6 it is necessary to have default case in a switch statement. तो 2.6 का दोस्तों होगा हमारा फॉल्स। एंड 2.7 की तरफ चलते हैं। It continue statement must be enclose in a loop. तो 2.7 का होगा ट्रू दोस्तों। एंड 2.8 की तरफ चलते हैं। The name of parameter in a function definition and its declaration must be same.
या दिस इज ट्रू। ये the names of parameter in a function, the names, ना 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 दोस्तों ये फॉल्स होगा। The names of parameter in a function definition and its declaration must be same. तो बोल रहा है कि इनका डिक्लेरेशन भी सेम होना चाहिए, ये गलत है दोस्तों। 2.8 का फॉल्स होगा। 9 की तरफ चलते हैं। Size of is a function use to determine the amount of memory occupied by a variable. Two by nine का ट्रू होगा दोस्तों। The address of the variable is passed to a function and call by reference, 2.10 का ट्रू होगा। हम 3 की तरफ चलते हैं। इसका जो आंसर होगा टर्मिनेट्स प्रोग्राम। तो इसका तो सिंपल होगा, टर्म प्रोग्राम को टर्मिनेट कौन करता है, एग्जिट करता है, एग्जिट फंक्शन। तो एग्जिट कहाँ पर दिया हुआ है, देखो एग्जिट दिया है कहीं पर, एफ पे दिया हो, तो इसका आंसर क्लियर है दोस्तों, एफ होगा। मैंने इसके आंसर नहीं देखे, डायरेक्ट बता दिया क्योंकि टर्मिनेट्स प्रोग्राम, प्रोग्राम को टर्मिनेट कौन करता है यार, एग्जिट करता है, सिंपल है यार। कॉल इटसेल्फ कौन करता है, इटसेल्फ अपने आप को कॉल कौन करता है, देखो सिंपल है यार। दो ये भी कितना सिंपल है, टू थ्री पॉइंट टू का होगा रिकर्सिव फंक्शन करता है, ठीक है। डायनेमिक मेमोरी एलोकेशन मतलब डी एम है, ठीक है, डायनेमिक मेमोरी एलोकेशन। इसका जो इसी एक मैलॉक कैलॉक, ये डेफिनेशन तो आप याद कर लेना, मैलॉक कैलॉक होता क्या है, इसके प्रोग्राम बना के देख लेना, आपको ईजिली समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो हर बार इसमें मैलॉक और कैलॉक में से पूछा ही जाना है, ठीक है, तो ज़रूर रट लेना, दोनों समझ लेना अच्छे से। तो इसका जो आंसर होगा देखो 3.3 का हमारा जे होगा, इसमें मैलॉक, ठीक है, मैलॉक दिया है, डायनेमिक मेमोरी एलोकेशन, ठीक है। And space for one member only. तो दोस्तों 3.4 का जो हमारा आंसर होगा वो होगा हमारा यूनियन, ठीक है। Space for one member only के लिए क्या होता है, यूनियन, वन मेंबर के लिए यूनियन होता है, ठीक है, ये याद रखना। एक्सप्लिसिट कन्वर्जन, एक्सप्लिसिट कन्वर्जन कब होता है दोस्तों, टाइप बी, तो मतलब कि इसका क्या है, टाइप कास्टिंग बी, इसका आंसर क्या होगा, बी वाला होगा, जिसमें टाइप कास्टिंग होती है, तब क्या होता है, एक्सप्लिसिट कन्वर्जन होता है, ठीक है। 3.6 की तरफ चलते हैं। पी मेंबर नेम, मतलब कि इसका जो मेंबर नेम होगा वो दोस्तों, इसे हम कैसे डिक्लेयर करना है, 3.6 का जो हमारा आंसर होगा दोस्तों वो होगा हमारा, यहाँ पर हम देख लेते हैं। देखो इसमें हम अगर हमें इसका आंसर नहीं पता था तो हमने कैसे इसका, इसका आंसर हमें पता नहीं था पहले, ठीक है, लेकिन हमने यहाँ पर इसके आंसर देखे, इसमें union type casting S T M ये इससे ये कुछ भी नहीं होगा, मैलॉक भी नहीं होगा, पर के वाले में दिया है पॉइंटर पी मेंबर नेम, दोनों सेम ही है दोस्तों, देख सकते हैं आप। तो 3.6 का के आप इजीली लगा सकते हैं। तो ये होती है दोस्तों ट्रिक, ऐसे लगाने हैं, ठीक है। फाइल पॉइंटर मूवमेंट, तो इसका दोस्तों जो आंसर होगा वो होगा ई एफ सिक्स, ठीक है। एंड, uh, 8 हमारा स्ट्रिंग कंपैरिजन, तो इसका जो हमारा आंसर होगा दोस्तों वो होगा C S T R C M P, ठीक है, स्ट्रिंग कंपैरिजन के लिए, ठीक है। यूनरी ऑपरेटर प्लस प्लस दिया है, हाँ दिया है, तो यूनरी ऑपरेटर प्लस प्लस आता है, तो यूनरी ऑपरेटर के लिए 3.9 का आई हो जाएगा। Reading line with scan F, तो 3.10 का हमारा डी हो जाएगा, ठीक है, इसका आंसर होगा डी।
चलते हैं फोर्थ की तरफ। बोल रहा है is use to club variable of different data types as a unit. Structure होगा इसका आंसर। स्ट्रक्चर क्या है? Is a use to, is use to club variable of different data types as a unit. Unit के तौर पर हम उसे डेटा टाइप, तो इसका आंसर क्या होगा? Structure. 4.2 it is necessary to have a pointer to the next node in, तो इसका आंसर होगा लिंक्ड लिस्ट। अगर हमें आंसर मिल जाए तो लिंक्ड लिस्ट एफ में दिया है। लिंक्ड लिस्ट मैंने इसका आंसर मुझे पता था, लिंक्ड लिस्ट मैंने बोला तो लिंक्ड लिस्ट एफ में दिया है, ठीक है। तो loop is executed at least one, तो डू वाइल लूप होता है, do while do while होता है जो ई है, इसका आंसर क्या होगा? E. If there is no test condition in a for loop then it becomes an. तो 4.4 का तो हमारा जो आंसर होगा दोस्तों वो हमारा होगा जी। जी में हमारा दिया है इनफाइनाइट, ठीक है। तो यही है 4.4 का, if there is no test condition, जब कोई टेस्ट कंडीशन नहीं होती है देन क्या होता है in a for loop, for loop में, ठीक है, इट बिकम्स एन क्या हो जाता है इनफिनाइट, ठीक है। एंड 5 की तरफ चलते हैं और ये बोल रहा है कि avoid the use of, avoid the use of 4.5 का हो जाएगा दोस्तों a go to statement in the program and operator which can change the value of a variable on the right hand side of an expression is. तो 4.6 का हमारा आंसर होगा सी। 4.7 की तरफ चलते हैं। 4.7 का if function is defined as a character then is its return type, तो इसका जो दोस्तों आंसर होगा वो होगा int. 4.8 format code in print to print exactly 10 character is, तो दोस्तों इसका जो हमारा आंसर होगा वो होगा percent ten S. And ten can be use to write in a file, तो इसका जो दोस्तों आंसर होगा वो होगा हमारा एल एफ प्रिंट एफ। जो हमारा 9 है a pointer variable stores the address to another variable, ठीक है। 4.9 का हमारा हो जाएगा पॉइंटर एंड 4.8 का मैंने बता ही दिया, इसका होगा परसेंट टेन एस। तो ये हमारा फिनिश होता है। आपको वीडियो कैसा लगा, वीडियो पसंद आया हो और कोई भी कमेंट आप करके मुझे बोल सकते हैं कि आपने वीडियो घटिया बनाया, आपको कुछ नहीं आता, आपको, आपने वीडियो बहुत अच्छा बनाया, आपको बहुत कुछ आता, आपको जो मन हो आप वो कमेंट करिए, मैं आपके कमेंट सभी ज़रूर पढ़ता हूँ, उनका रिप्लाई भी करता हूँ, ठीक है दोस्तों। अगर आपने मेरे नए चैनल को सपोर्ट नहीं किया तो नए चैनल को मैंने लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप वहाँ से मेरा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।